हेलो एवरीवन, तो आज आपके लिए है छोटी सी एक पहेली। बताइए वो क्या है जिसकी तारीफ करना होगा वैसा ही जैसे सूरज को दिया दिखाना, जो मिलती है इन सर्दियों के ही मौसम में और जो है गुणों की खान, फ़ायदे की दुकान। समझ गए? समझ ही गए होंगे। तो चलिए आज हम बनाते हैं उसी की ये झटपट से बनने वाली बहुत ही टेस्टी और उतनी ही आसान अचार, जिसे आप बनाएं चाहें तो झटपट खाएं हफ्तों में, या फिर आप इसे कुछ तरीकों को अपनाएं और पूरे साल खाएं। तो लीजिए जनाब, यही है वो हमारा आंवला। आंवले मेरे तो हैं थोड़े से दाग धब्बे वाले, लेकिन अगर आप पूरे साल के लिए स्टोर करके रखना चाहते हैं तो बिल्कुल ही साफ़ सुथरी आंवला जो है उसे ले लें, कोई उसमें दाग धब्बे ना रहें। इन आंवलों को मैंने दो से तीन बार अच्छे से धो लिया था और अब हम इसे पकाएंगे। सिर्फ एक सीटी लगने देंगे और बहुत ही ज़रा सा बड़े स्पून से सिर्फ दो स्पून पानी का मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया हुआ है इस एक केजी आंवले में, यानी आपको पानी बहुत ही कम डालना है। पानी को डालें बहुत ज़रा सा और मीडियम फ्लेम पे एक सीटी आने दें। जो ही एक सीटी आई, इसके ठंडा होने का इंतज़ार करें और उसके बाद आप इसे किसी भी छन्नी में डालकर छान दें, जिससे ये ठंडी हो जाएगी तब हम इसके टुकड़ों को निकालेंगे। और देखिए कितना ज़रा सा पानी जो है ये निकला हुआ है। कम पानी में हमने इसे उबाला है तो इसके जो भी फ़ायदे हैं वो इसमें बरकरार रहेंगे, इसकी पौष्टिकता इसमें रहेगी, कहीं भी वो बर्बाद नहीं होगी। तो बहुत कम पानी का इस्तेमाल करें और इसे एक सीटी लगने दें। आपको सीटी लगाते समय ये ध्यान रखना है कि सिर्फ एक विसल ही आने दें और गैस को बंद कर दें। और जब ये ठंडी हो जाए, मैं अभी आपको गर्म में ही एक आंवले को तोड़ के दिखा रही हूँ। इसकी जहाँ पे लाइनिंग रहती है आंवले के ऊपर एक होती है ना पतली पतली सी लाइन पूरे आंवले में, वहाँ से बस आपको इसे कट करते जाना है और इसकी बहुत ही अच्छे से फांके जो हैं पीसेस वो निकलती आएंगी। आंवले को आप जब एक सीटी लगाए रहेंगे, कोई भी चाकू ले उस लाइनिंग पे रख के आप हल्का हल्का सा बस कट करते जाएं और देखिए कितनी आसानी से ये निकलेंगी। इसका फ़ायदा क्या होगा कि ये अचार आपका लंबे समय तक ख़राब नहीं होगा और बहुत ही अच्छा इसका जो है वो स्वाद भी आएगा। ओवर कुक कर देते हैं वो अचार उतने ना तो हमारे लंबे टिकेंगे और थोड़ा सा उसके स्वाद में और इसके स्वाद में फ़र्क आएगा। तो कोशिश करें एक सीटी लगाएं और उसके बाद आंवले के ऐसे आप टुकड़े निकालते जाएं, बीजों को निकाल के फेंक दें। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। तो बस बहुत ही जल्दी ये सारे आंवले के फाँके जो है वो मैंने निकाल ली। और अब अगर आपको इन्हें लंबे समय के लिए रखना है तो आप इन्हें धूप दिखा दें दो घंटे के लिए, नहीं तो कहीं भी पंखे के नीचे या कुछ देर खुली छोड़ दें। अगर आपको इसे पंद्रह बीस दिन में या पच्चीस दिन में खा के ख़त्म करना है तब आपको धूप दिखाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर लंबे समय तक रखना है तो कम से कम दो से तीन घंटे के लिए धूप दिखा दें। मैंने यहाँ पर एक से डेढ़ घंटे के लिए धूप दिखा दिया हुआ था। और अब एक बर्तन में हम डालेंगे एक चम्मच बड़े चम्मच से भरकर सौंफ, एक छोटा चम्मच जीरा और जीरे से थोड़ा सा कम मेथी का दाना। गैस को ऑन कर देंगे और बस 10-20 सेकंड के बाद गैस को बंद कर दें, जिससे हमारा जो बर्तन है वो गर्म हुआ रहेगा और इसमें हल्की सी गर्माहट आ जाएगी। हमें इसे भुनना नहीं है, सिर्फ गर्म होने देना है। और उसके बाद आप इसमें चाहें तो सिर्फ पीली सरसों डालें, एक चम्मच पूरा भरकर बड़े चम्मच से, और इसमें एक छोटा चम्मच मैं डाल रही हूँ काली सरसों। आप पीली सरसों में बनाएं, बहुत अच्छी बनती है। और पीली सरसों के साथ एक छोटा चम्मच राई ज़रूर डालें। काली सरसों और पीली सरसों चाहे तो दोनों बराबर बराबर डालें। और उसके बाद इसमें अब हम डालेंगे आंवले में एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक ही चम्मच काश्मीरी मिर्च, अजवाइन है एक छोटा चम्मच, थोड़ा हाथों से क्रश करके इसे हम डाल देंगे। नमक और काला नमक आप ये दोनों ही डालें। अचार आप कोई भी बना रहे हो, नमक के साथ काला नमक ज़रूर डालें, बहुत ही अच्छा स्वाद आने के लिए। मसालों को हम मोटा दरदरा मिक्सी करेंगे, इसका ध्यान रखेंगे, इसका महीन सा पाउडर बिल्कुल भी नहीं बनाना है। अब एक कप छोटे कप से लिया है सरसों का तेल। जो ही तेल गर्म हो जाए गैस को बंद करके इसमें एक छोटा चम्मच सौंफ को डालें, एक छोटा चम्मच काश्मीरी मिर्च, चाहे तो मिर्च की मात्रा थोड़ी सी और बढ़ा दें, बिल्कुल छोटे चम्मच से एक चौथाई हींग। और अब गैस को हमने पहले ही बंद कर दिया हुआ था। अब गरम-गरम तेल को ही डाल दें अपने इस अचार में। अगर आपको तेल की मात्रा कम लग रही है तो आप तेल की मात्रा थोड़ी सी और बढ़ा दें और इसे अच्छे से मिक्स कर दें और ये आपका अचार अब खाने के लिए बिल्कुल ही है तैयार। अगर आपको इसे स्टोर करके रखना तो आपको और दो काम करने होंगे। एक तो इसमें आप एक चम्मच प्लेन सिरका वो ज़रूर ही मिला दें और दूसरा दो से चार दिन आप इसे धूप दिखा दें, डेली कम से कम दो घंटों के लिए धूप दिखा के रखें। और उसके बाद तीन से चार दिन के बाद आप किसी भी कांच की बरनी में इसे भर कर रखें, पूरे साल आपका ये अचार ख़राब नहीं होगा। ज़रूर बनाएं, ट्राई करें, आंवले के फ़ायदे को उठाएं।